हरे कृष्णा। गीता के तीसरे अध्याय में भगवान ने बहुत ही सुंदर ऐसा श्लोक कहा है। भगवान कहते हैं, कर्मण्येव संसिद्धिम आस्थितं जनकादयः लोकसंग्रहमेवापि संपश्यन् कर्तुम अर्हसि। तो भगवान कह रहे हैं कि आप अपना कर्म करिए, राइट। जिस प्रकार से जनक महाराज ने अपना कर्म करके सिद्धि प्राप्त की है, कर्मण्ये एव संसिद्धि, अपना कर्म करके जनक महाराज थे, जनक महाराज ने सर्वस्व त्याग के वो हिमालय नहीं गए, <clears throat> isn't it? परंतु उन्होंने अपना कर्तव्य किया। उस प्रकार से अर्जुन आप भी अपना कर्तव्य करो और लोक संग्रह माने जो जनरल लोग हैं, नॉर्मल लोग हैं, उनको दिशा दिखाओ। यदि आप ही युद्ध छोड़ के भाग जाओगे तो वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे अर्जुन भी भाग गया, हम भी भाग जाएंगे, हम भी अपना कर्म नहीं करेंगे। तो अर्जुन ऐसे मत करो। तो हम देखेंगे कि गीता में जनक महाराज का उल्लेख है, राइट? गीता में किसी साधु का रेफरेंस नहीं दिया है कि देखो ये साधु ने कैसी भक्ति की, नहीं। गीता में कहा जनक महाराज। अब ये जनक तो कोई साधु नहीं थे, जनक तो कोई you know संत नहीं थे, जनक तो एक राजा थे, राइट? जनक तो एक राजा थे। तो एक राजा का उल्लेख गीता में आया है, कहा है इस राजा ने जैसे किया ना उस प्रकार से तुम अपने कर्तव्य पूरा करो। कई बार ऐसे होता है, लोग कहते हैं कि हम क्या करेंगे, सारी चीज़ों का त्याग कर देंगे और हम you know हिमालय में जाके भक्ति करेंगे, राइट? तो हम भगवान के प्रिय भक्त हो जाएंगे। नहीं, भगवान कह रहे आप काम करो तो मेरे प्रिय भक्त बनेंगे। एक कहानी हम इस इसके बारे में पढ़ेंगे। एक बार की बात है, नारद मुनि जाते हैं वैकुंठ में, भगवान विष्णु से पूछते हैं कौन है आपका सर्वश्रेष्ठ भक्त, मुझे बताइए। तो विष्णु ने कहा, भगवान विष्णु ने कहा, देखो वो नीचे तुम्हें दिख रहा है क्या, वो किसान जो देखो अपने you know बैलों को लीड कर रहा है और अपने खेत में कुछ काम कर रहा है, वो किसान मेरा परम भक्त है। तो नारद मुनि ने कहा हाँ, मुझे लगा आप मेरा नाम लोगे, क्योंकि मैं आपका नाम 24 आवर्स लेते रहता हूँ, दिन भर केवल नारायण नारायण जपते रहता हूँ, आप कह रहे हैं वो सर्वश्रेष्ठ भक्त है, क्यों? तो भगवान ने कहा तुम ही जाके देख लो नारद मुनि, और तुम ही मुझे बताओ कि कौन सर्वश्रेष्ठ है, तुम सर्वश्रेष्ठ हो कि वो। तो नारद मुनि तो दौड़ते दौड़ते गए, क्योंकि अभी कंपटीशन था, राइट। तो नारद मुनि उस व्यक्ति के घर पे पहुंचे, तो ये व्यक्ति सोया था। ये व्यक्ति सुबह जल्दी उठा, नारद मुनि ऑब्जर्व कर रहे थे, उसको देख रहे थे, हैं ये भगवान ने कहा ये सर्वश्रेष्ठ भक्त है, देखता हूँ क्या करता है ये स्पेशल, राइट, कितनी बार नाम ले रहा है मैं देखता हूँ।
तो वो व्यक्ति उठा नींद से, कुछ समय के लिए उसने भगवान का नाम लिया, राइट, और जल्दी से रेडी हो गया, राइट। आ, कुछ उसने थोड़ा बहुत नाश्ता किया, पूजा की, राइट, और जो अपने पशु थे उनको चरने के लिए उसने छोड़ दिया, राइट। अपने घर की साफ सफाई की, जो पशु रहते हैं वहाँ की जगह की साफ सफाई की उसने, राइट। बाद में वो गया अपने खेत में, खेत में कितने सारे काम होते हैं, you understand, तो खेत में उतने सारे काम किए, बैलों के साथ बहुत काम किया उसने, राइट। पानी दिया पौधों को, और जब शाम को रिटर्न आया तो थोड़ा नहाया और बाद में थोड़ा भगवान का चिंतन किया, कीर्तन किया अपने घर वालों के साथ, राइट, और भोजन किया, भोजन करके सो गया। अभी नारद मुनि ने सोचा, भगवान ने कहा ये सर्वश्रेष्ठ भक्त है परंतु दिखता तो नहीं। देखिए ना, मैं तो 24 आवर्स भगवान का नाम लेता हूँ, उस व्यक्ति ने तो केवल सुबह नाम लिया और जब शाम को नाम लिया, तो भगवान ने ऐसा क्यों कहा? तो भगवान के पास आते हैं वैकुंठ में, भगवान को कहा, भगवान आपने कहा सर्वश्रेष्ठ है, परंतु सुबह 20 मिनट, शाम को 20 मिनट आपका नाम लिया, आप कह रहे सर्वश्रेष्ठ हैं। नारद मुनि इसका उत्तर आप ही दोगे। एक काम करिए आप मेरे लिए, ये लीजिए, ये घड़ा लीजिए, right. He gave some glass to Narad Muni, कहा ये घड़ा लीजिए पानी का, राइट, जो एकदम ऊपर तक भरा, भरा था घड़ा पानी से। तो भगवान ने कहा इस घड़े को आप you know पूरी पृथ्वी की प्रदक्षिणा मार के मेरे पास लाइए, परंतु ध्यान रहे एक भी बूंद जो है ना गिरना नहीं चाहिए, बी केयरफुल। तो नारद मुनि ने कहा जो आज्ञा। तो नारद मुनि वो घड़ा लेके, जो कि एकदम you know ऊपर तक भरा था, तो उस घड़े का ख्याल रखते हुए कि पानी ना गिर, गिर जाए, तो he was no सर्कमएम्बुलेटिंग, परिक्रमा कर रहे थे, प्रदक्षिणा कर रहे थे। और प्रदक्षिणा करने के बाद वैकुंठ वापस गए और भगवान को कहा देखिए मैंने वो घड़ा लाया, एक भी बूंद पानी नहीं गिरी। तो भगवान ने कहा वेरी नाइस नारद मुनि, परंतु नारद मुनि मुझे बताओ मेरा नाम कितनी बार लिया आपने? अभी नारद मुनि चौकन्ना हो गए, क्या भगवान आपने कहा कि इसके साथ प्रदक्षिणा करो, आपने नाम लेने को नहीं कहा। तो भगवान ने कहा वही तो मैं कहना चाहता हूं नारद मुनि कि वो जो व्यक्ति है वो व्यक्ति अपना काम करते हुए भी मेरा स्मरण करता है, राइट। और मैंने आपको कहा कि मेरा काम करो, आपने मेरा स्मरण ही नहीं किया।
राइट। इसलिए वो व्यक्ति सर्वश्रेष्ठ है, वो अपने काम में मुझे इंक्लूड करता है। He includes me everywhere. Right? जो भी काम करता है, यद करोषि यद अश्नासि यद जुहोसि ददासि यद यद तपस्यसि कौन्तेय तत् कुरुष्व मदर्पणम। जो भी आप करोगे मुझे अर्पण करो। राइट? भगवान कहीं पे भी नहीं कहते, इनफैक्ट अर्जुन कहते हैं कि मुझे सब कुछ छोड़ना है। भैक्षमपि हलोके, राइट, मैं भीख मांग के जी लूंगा, हिमालय जाना चाहता हूँ, वहां पे भक्ति करके सुखी जीवन जीऊंगा। भगवान कहते हैं नहीं, not possible. अपने कर्तव्य करो और सिद्धि को प्राप्त करो। राइट? कई लोग कहते हैं ना, अरे भक्ति करना है तो सब छोड़ना पड़ेगा, you know कैसे करूँ? नहीं, राइट? भक्ति करना माने कुछ भी छोड़ना नहीं है, केवल कृष्ण से जुड़ना है। राइट? कृष्ण से जुड़िए और कृष्ण से you know Krishna के प्रिय बन जाइए। भगवान, you know मैं स्टंट हो गया जब मैंने ये वर्स पढ़ा। राइट? यहाँ पे कोई ऋषि मुनि का भगवान ने रेफरेंस नहीं दिया, एक राजा का रेफरेंस दिया है। जनक ने ऐसी भक्ति की है, आप भी ऐसे करो। तो जनक ने क्या किया, अपने कर्तव्य की पूर्ति की। आप भी, आपका जो भी कर्तव्य है, यदि आप माता है तो आपका कर्तव्य है you know बच्चों का पालन पोषण करना। आप पिता है तो आपका कर्तव्य है कि बच्चों को जो भी नीड्स है उसकी फुलफिलमेंट करना। राइट? आप यदि जॉब जाते हैं तो you know आपका कर्तव्य है कि प्रामाणिकता से आपका जॉब करना। तो जो भी चीज़ हम कर रहे हैं भगवान के लिए यदि करेंगे तो वो भी भक्ति है। बहुत बार ऐसे होता है कि हम सोचते हैं मेरा जॉब अलग, मेरी भक्ति अलग। नहीं, you know job में कृष्ण को ऐड कर दो तो जॉब भी भक्ति हो गई। Right? So don't you know see this things differently. केवल भगवान को अपने जॉब में ऐड करो और वो भी आपकी भक्ति हो गई। इसलिए भगवान यहाँ पे कह रहे हैं कर्मण्ये वही संसिद्धि आस्थिता जनकादय। जिस प्रकार से जनक ने भक्ति की है, अपने कर्मों को मेरे मुझे अर्पण करके, कर्म योग करके, अकर्म करके, नो भक्ति में कर्म करके, उसी प्रकार से आप भी कर्म करो और आप मेरे प्रिय बन सकते हो। धन्यवाद। हरे कृष्णा।